हेलो फ्रेंड्स, आज हम एक बहुत ही धमाकेदार ट्रिक्स पढ़ने वाले हैं और ये क्वेश्चन सिविल सर्विसेज और न जाने कितने एग्जाम्स में पूछा जा चुका है और हम एक ट्रिक्स के माध्यम से लगभग 5 से 10 क्वेश्चन का आंसर दे सकेंगे। तो देखिए दोस्तों आज की ट्रिक। तो हम बात करने वाले हैं खंभात की खाड़ी में गिरने वाली नदियाँ। उससे पहले मैं आपको बता दूं, खंभात की खाड़ी अरब सागर के अंदर ही स्थित होती है और ये आपका लगभग त्रिभुजाकार आकृति का होता है। देखिए आप यहाँ पर आकृति देख लीजिए, ठीक है। मैं आपको देखो क्वालिटी एजुकेशन पर वर्क कर रहा हूँ, आपको केवल ट्रिक बता दूंगा तो आप उसको ज़्यादा टाइम तक याद नहीं रख पाओगे, क्योंकि ट्रिक में सब जब हम ज़्यादा ट्रिक्स पढ़ते हैं तो ट्रिक की मिक्सिंग होने लगती है। तो मैं आपको देखो चित्रों द्वारा समझाऊंगा जिससे कि ये ट्रिक आपके दिमाग में ज़्यादा लंबे टाइम तक रहेगी, साथ ही आपको इस ट्रिक से और अधिक चीज़ें भी बताऊँगा। तो देखिए ट्रिक क्या है। इस खंभात की खाड़ी में गिरने वाली जो चार नदियाँ हैं उनके नाम देखिए आप, साबरमती, माही, नर्मदा, ताप्ती, जिसे तापी भी कहा जाता है। तो इसकी शॉर्ट ट्रिक है समानता। क्या है दोस्तों? समानता। तो ये आराम से आपको याद रहेगा समानता, क्योंकि समानता का अधिकार हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में है। तो समानता ट्रिक याद रखोगे तो चार नदियां हैं जो खंभात की खाड़ी में अपना जल ले जाती है। अब देखिए आपको थोड़ा बेसिक इसका बताता हूं कि साबरमती कहाँ से होकर गुजरती है, माही कहाँ से होकर गुजरती है, नर्मदा और ताप्ती, ताकि आपके दिमाग में एक इमेज बनेगा और आपको याद करने का आप में पावर आएगा, ठीक है ना। देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं साबरमती। साबरमती सबसे पहले देखिए राजस्थान से होते हुए, साबरमती सबसे पहले राजस्थान से होते हुए गुजरात की ओर जाती है और उसके बाद खंभात की खाड़ी में गिरती है, ठीक है। फिर हम बात करते हैं माही की। माही देखिए, माही जो नदी है वो सबसे पहले एमपी से आती है। माही का जो क्रम है सबसे पहले एमपी से आती है, फिर ये राजस्थान में प्रवेश करती है और फिर गुजरात में जाती है, उसके बाद खंभात की खाड़ी में गिरती है, ठीक है। और जब नर्मदा की बात करते हैं तो नर्मदा है, ये जो नदी है वो भी आपके एमपी से ही निकलती है। नर्मदा कहाँ से निकलती है? एमपी से, और एमपी से होती हुई गुजरात में सीधी एंटर करती है, ठीक है। देखिए सभी का क्रम अलग अलग है। और तापी कहे या फिर ताप्ती कहे तो ताप्ती नदी जो आती है सबसे पहले ये एमपी से आती है, एमपी से होती हुई एमएच में जाती है, महाराष्ट्र में जाती है, ठीक है। और महाराष्ट्र होती हुई ये गुजरात में आती है और गुजरात से फिर खंभात की खाड़ी में गिरती है। तो यहाँ से आपको ये भी साथ साथ पता चला कि कौन सी नदी किस किस राज्य से होकर गुजरती है, तो ये क्वेश्चन भी आपका यहाँ से क्लियर हो जाता है। और आपके साथ ही दिमाग में एक इमेज बनती है कि वास्तव में साबरमती नदी है क्या, क्योंकि ट्रिक को पढ़ लेना मात्र आपके लिए काम का नहीं है। एग्जाम में ट्रिक बहुत सी तरीके से यूज आ सकती है, तो हम हमेशा क्वालिटी एजुकेशन पर वर्क करते हैं। दोस्तों 100 ट्रिक के लिए चैनल पर बने रहिए, नेक्स्ट ट्रिक बहुत ही जल्द लेके आएंगे। धन्यवाद।